22 साल का एक दुबला पतला सा लड़का, जब ये 22 साल का लड़का पिच पर आता है तो विरोधियों के लिए कहर बनकर टूटता है। ये न स्पिन को देखता है और न ही तेज गेंदबाजी को। महज सात टेस्ट मुकाबले में ही इस लड़के ने बता दिया है कि वह भारत का आने वाले भविष्य का चमकता हुआ सितारा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Yashasvi Jaiswal की। भारत और England के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट के मुकाबले में एक बार फिर से Yashasvi Jaiswal ने बता दिया है कि क्यों उसे भारत का उभरता हुआ सितारा कहा जाता है। भारत और England के बीच खेली जा रही टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले में Yashasvi Jaiswal ने बता दिया था कि टेस्ट सीरीज England के लिए आसान नहीं रहने वाली है। पहले टेस्ट की पहली पारी में 80 रन और दूसरी पारी में 15 रनों की पारी खेलने वाले Yashasvi Jaiswal का बल्ला पहले टेस्ट मुकाबले में कुछ खामोश रहा था, जिसके चलते भारत को पहले मुकाबले में हार झेलनी पड़ी थी। लेकिन दूसरे टेस्ट मुकाबले में Yashasvi Jaiswal ने England को चने चबाए। आपको बता दें कि दूसरे टेस्ट के मुकाबले में Yashasvi Jaiswal ने पहली पारी में 209 रनों की शानदार पारी खेली थी, जिसके चलते भारत को जीत हासिल हुई थी। तो वहीं तीसरे टेस्ट मुकाबले में पहली पारी में 10 रन बनाकर आउट होने वाले Yashasvi Jaiswal ने दूसरी पारी में 214 रनों की तूफानी पारी खेली। तीसरे दिन मुकाबले में शतक जड़ने के बाद Yashasvi Jaiswal चोटिल हो गए थे, जिसके बाद उन्हें मैदान से बाहर जाना पड़ा था। लेकिन चौथे दिन शुभमन गिल के आउट होने के बाद Yashasvi Jaiswal फिर से क्रीज पर लौटे और इस बार Yashasvi Jaiswal के इरादे कुछ और ही थे। Yashasvi Jaiswal ने तूफानी पारी खेलते हुए महज 231 गेंदों पर दोहरा शतक जड़ा। इसके साथ ही Yashasvi Jaiswal ने एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के मारने के वर्ल्ड रिकॉर्ड की भी बराबरी की। आपको बता दें कि उन्नीस सौ छियानवे में वसीम अकरम ने जिम्बाब्वे के खिलाफ जो पारी खेली थी उसमें दो सौ सत्तावन रन बनाते हुए 12 छक्के एक पारी में जड़े थे और Yashasvi Jaiswal ने पूरे 28 साल के बाद इस रिकॉर्ड की बराबरी की। इसके साथ ही आपको बता दें कि सात मुकाबले में Yashasvi Jaiswal का बल्ला खूब चला है। सात मुकाबले में Yashasvi Jaiswal ने जहां दो दोहरे शतक, एक शतक और दो अर्धशतक जड़ चुके हैं, तो वहीं उनका स्ट्राइक रेट भी 80 से ऊपर। Yashasvi Jaiswal को आने वाले समय का सितारा यूं ही नहीं कहा जाता है।